देश की अंतीम सीमा पर चटे पच्छी में राजस्तान के बाड मेर जिले की अंतराष्टी सीमा पर एक संदीग युवक पाए जाने के बाद सुरुकसा एजनसिया और पुलिस हरकत में आई और जो पिछले तीन दिन से लगातार उस संदीग युवक की तलास कर रही है लेकि युवक सीमावरती गाव जेशिंदर इस्टेशन उतरा और वहां पर कुछ लोगों ने उसे पूछा तो उसने खुद को जोदपूर निवासी बताया और उसके बाद वह थोड़ी दूरी पर चला गया जहां पर कुछ और ग्रामिन मिले तो ग्रामिनों को उसने अपना नि लगातार उसकी तलास के लिए अलग-अलग जगह पर दभी से दी लेकिन देर रात तक उस युवक का कोई अता पता नहीं लगा ऐसी आसंका जटा जटाई जा रही है कि वह युवक तारबंदी पारकर पाकिस्तान चला गया है इस पूरे मामले को लेकर B.S.P के अधिकारि बिकानेर जिला कलेक्टर भगवती प्रशाद कलाल ने आज बिकानेर में नई बनी सडकों को जाचा पर खा दरसल लगातार शिकायतें मिल रही थी कि जो काम हो रहा है उसमें गुणवत्ता नहीं है ऐसे में आज P.W.D. अधिकारियों के साथ भगवती प्रशाद कलाल सडक पर निकले इस दोरान उन्होंने वहीं से नमूने भी कलेक्ट करवाए उनका कहना था कि ये सुनिश्चित किया जाए कि जो भी नई सडक बनी है उसकी गुणवत्ता बिल्कुल सही हो इस दोरान P.W.D. अधिकारियों को उन्होंने निर्देशित भी किया कुछ एक मामलों म पेजल की पाइपलाइन को लेकर उन्होंने दिशा निर्देश दिये तो वहीं शाम ढले माटी पर योजना की समिक्षा की दरसल जिलाकलक्ट की पहल पर एक योजना चलाई जा रही है जिसमें किसानों को चिंधित कर उन्हें प्रसिक्षित किया जाता है कि वो अपनी जमी पार चाहर यात्रों की हुई दर्दनाक मौत दो से तीन घायलों की अभी भी गंबिर बताई जा रही ही हालत बसमें सवार यात्रों के मताबिक हादसे का कारण चालक की लापरवाई रही गुजराच से चलने के बाद वाया कुटा कानपूर जा रही इस बस के यात्रियों कई बार चालक को बस की स्पीट कम करने के लिए का था लेकिन चालक लापरवाई से और तेजगती से बस चलाई जा रहा था बैराल सबी मरतक यूपे के अगल अगली जिलों के रहने वाले हैं जबकि गायल एमपी गुजरात और यूपी के रहने वाले हैं हादसे का कारण चालक बस को छोड़कर मौके से फरार हो गया बाद में एस्पी ग्रामिन कावेंदर सागर मौके पर पहुंचे और घायलों को तुरत पुरत में अस्पताल पहुंचाया गया